दोस्तों, इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को Bajaj Auto और Zomato लिमिटेड के साथ में टोटल में सात ऐसे स्टॉक्स बताने जा रहा हूं जिन्होंने यहाँ पे stock bonus, stock split, dividend and साथ ही साथ में Buyback अनाउंस कर दिया है। मैं हूं आरुष, आप देख रहे हैं FinoMedia By Aarush. आइए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आइए दोस्तों बात करते हैं यहाँ पे हमारे पहले स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है Dolphin Offshore Enterprises. Dolphin Offshore Enterprises का जो शेयर प्राइस है वो थर्टीन हंड्रेड रुपीस के ऊपर में चल रहा है। एंड आप सभी को पता होगा कंपनी ने यहाँ पे stock split अनाउंस करके रखा है वन इस टू टेन के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक स्टॉक है तो वो टोटल में दस स्टॉक्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। फिर बेशक आपके पास में इस कंपनी के कितने भी स्टॉक्स हो, आपका हर एक शेयर यहाँ पे 10-10 शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। एंड अभी तक कंपनी ने stock split को देने की एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट अनाउंस नहीं करी है। जैसे ही कंपनी की तरफ से एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट अनाउंसमेंट आता है, मैं आप लोगों को सबसे पहले इंटीमेट कर दूंगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है Sukhjeet starch and chemical limited. Sukhjeet starch and chemical का जो शेयर प्राइस है वो फोर हंड्रेड नाइंटी फोर रुपीस के ऊपर में चल रहा है। एंड कंपनी ने काफी अच्छा डिविडेंड अनाउंस कर दिया है एट रुपीस का। हर एक स्टॉक के ऊपर में आपको आठ रुपए का डिविडेंड दिया जाएगा। एंड इसको देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो ट्वेल्थ ऑफ जनवरी की रहने वाली है। तो कंपनी ने यहाँ पे गिने चुने दिन दिए हैं अगर आपको इस कंपनी के शेयर को परचेस करना हुआ, ताकि यहाँ पे आपको इसके डिविडेंड का बेनिफिट मिल पाए। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है Remedium life care limited. Remedium life care का जो शेयर प्राइस है वो फाइव हंड्रेड फिफ्टी नाइन रुपीस के ऊपर में चल रहा है। एंड इस कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज कर दी है एट्थ ऑफ जनवरी को। एंड इस बोर्ड मीटिंग का जो पर्पस है वो stock split को लेकर के रहने वाला है। अब अगर कंपनी आठ जनवरी को वन इस टू टेन या फिर टू इस टू टेन के रेशियो से stock split अनाउंस करती है तो डेफिनेटली स्टॉक में हमें एक शानदार रैली देखने को मिल सकती है। तो जरूर से रेमीडियम लाइफ केयर के शेयर को आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर लीजिएगा एंड आठ जनवरी के दिन इस शेयर के ऊपर में नजर बना के रखिएगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है S G mart limited. S G mart का जो शेयर प्राइस है वो nine thousand eight hundred and ninety nine rupees के ऊपर में चल रहा है। इस कंपनी ने भी यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज करी है एट्थ ऑफ जनवरी को। एंड इस मीटिंग का जो पर्पस है वो stock bonus and stock split दोनों ही चीजों को लेकर के रहने वाला है। अब अगर कंपनी दोनों चीजें साथ में अनाउंस कर देती है तो डेफिनेटली इस शेयर के अंदर में भी हमें काफी अच्छी रैली देखने को मिल सकती है। बट एक चीज का ध्यान रखिएगा, इसका स्टॉक प्राइस ज्यादा है तो यहाँ पे रिटेल इन्वेस्टर्स उतना ज्यादा परचेज यहाँ पे नहीं कर पाएंगे। बट अगर कोई बिग प्लेयर यहाँ पे एंट्री लेगा तो डेफिनेटली स्टॉक के अंदर में हमें एक स्पाइक आता हुआ देखने को मिल जाएगा। तो आठ जनवरी के दिन जरूर से एसजी मार्ट के शेयर पे नजर बनाए रखिएगा। एंड Bonus & Split जैसे ही कंपनी अनाउंस करेगी मैं आप लोगों को सबसे पहले इंटीमेट कर दूंगा।
अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है Salasar techno engineering. Salasar techno engineering का जो शेयर प्राइस है वो सिक्सटी फाइव रुपीस के आसपास में चल रहा है। एंड कंपनी ने यहाँ पे स्टॉक Bonus अनाउंस करके रखा है फोर इस टू वन के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक स्टॉक है तो यहाँ पे आपको चार स्टॉक्स का Bonus दिया जाएगा। टोटल में जो आपका एक स्टॉक है वो पांच स्टॉक्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। फिर बेशक आपके पास में इस कंपनी के कितने भी स्टॉक्स हो, आपको हर एक स्टॉक के ऊपर में चार स्टॉक्स का Bonus दिया जाएगा। आपका हर एक शेयर यहाँ पे पांच पांच शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। एंड अभी तक कंपनी ने Bonus को देने की एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट अनाउंस नहीं करी है। जैसे ही कंपनी की तरफ से एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट अनाउंसमेंट आता है, मैं आप लोगों को सबसे पहले इंटीमेट कर दूंगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है Bajaj Auto limited. Bajaj Auto का जो शेयर प्राइस है वो six thousand nine hundred and sixty eight rupees के ऊपर में चल रहा है। एंड इस कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज कर दी है एट्थ ऑफ जनवरी को। एंड इस बोर्ड मीटिंग का जो पर्पस है वो Buyback को लेकर के रहने वाला है। अब देखिए यहाँ पे आपको दो चीजों का काफी जरूर से ध्यान रखना है। एक तो ये कि कंपनी अपने करंट मार्केट प्राइस का एटलीस्ट 25% का Buyback अनाउंस करे। एंड ये जो Buyback है ऑब्वियस सी बात है टेंडर ऑफर के थ्रू अनाउंस होना चाहिए। एंड अगर ये दोनों चीजें कंपनी मीट कर जाती है then definitely Bajaj Auto के शेयर के अंदर में हम लोग एक रैली एक्सपेक्ट कर सकते हैं, because काफी दमदार कंपनी है, काफी जानी मानी कंपनी है एंड बजाज ग्रुप की डेफिनेटली एक फ्लैगशिप कंपनी है। तो जरूर से आपको Bajaj Auto के शेयर के ऊपर में नजर बना के रखनी चाहिए, स्पेशली 8 जनवरी के दिन। अब आ जाते हैं, बात कर लेते हैं यहाँ पे हमारे अगले एंड लास्ट स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है Zomato लिमिटेड। Zomato लिमिटेड का जो शेयर प्राइस है वो 128 रुपीस के आसपास में चल रहा है। एंड यहाँ पे Zomato लिमिटेड की तरफ से एक काफी बड़ी अपडेट निकल के आ रही है। बेसिकली यहाँ पे एलारा सिक्योरिटीज करके एक काफी जाना माना ब्रोकरेज फर्म है एंड एलारा सिक्योरिटीज ने जो है Zomato लिमिटेड के शेयर के ऊपर में बुलिशनेस दिखाते हुए बाइंग रिकमेंडेशन शेयर किया है और यहाँ पे जो टारगेट प्राइस दिया गया है वो 150 रुपीस का दिया है। तो लगभग एक सौ अट्ठाईस रुपए से लेकर के डेढ़ सौ रुपए तक की एक जो रैली है वो यहाँ पे एलारा सिक्योरिटीज एक्सपेक्ट करके चल रहा है Zomato लिमिटेड के शेयर के अंदर में। अब देखा जाए तो पहले तो Zomato लिमिटेड एक लॉस मेकिंग कंपनी थी, बट फाइनली कंपनी ने अपने आप को प्रॉफिटेबल में कन्वर्ट कर लिया है। एंड साथ ही साथ में जैसे ही कंपनी के क्वार्टर थ्री रिजल्ट्स आते हैं एंड उसमें हमें एक ग्रोथ देखने को मिलती है तो डेफिनेटली Zomato लिमिटेड के शेयर के अंदर में हमें काफी शानदार अप ट्रेंड देखने को मिल सकता है। और साथ ही साथ में जो टारगेट दिया गया है काफी हाई पॉसिबिलिटीज बनती हैं आने वाले कुछ दिनों के अंदर में हमें ये टारगेट अचीव होता हुआ देखने को मिल जाए, अगर ऑल ओवर मार्केट्स यहाँ पे ग्रीन रहती हैं तो। ऑल ओवर देखा जाए Zomato लिमिटेड का स्टॉक काफी अच्छा है, जरूर से आपको Zomato लिमिटेड के शेयर को आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर लेना चाहिए। और Zomato लिमिटेड के अलावा आपको जिस भी शेयर को परचेज करना हुआ ताकि यहाँ पे आपको उसके अनाउंसमेंट्स का बेनिफिट मिल पाए, तो आपको उस स्टॉक को उसकी एक्स डेट से पहले पहले परचेज कर लेना होगा।
बाकी इस वीडियो के अंदर में इतना ही। यही सात स्टॉक्स थे जिन्होंने यहाँ पे stock bonus, stock split, dividend and buyback announce किया था। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा। प्लीज इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, because Fino media के अंदर आपको ऐसे ही स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.